जैहिन दोस्तों कैसे हैं आप लोग देखिए आज मैं आप लोग के लिए बहुत इंपोर्टन चीज लेकर आया हूँ और लेकर आया हूँ मेरे को मालूम है कि जुलाई में, आउगस्ट में, सिप्टेम्बर में बहुत सारे एक्जैम्स वेगरा होने हैं और इस चीज को दिमाग में रखते हुए ध्यान में रखते हुए मैंने कॉमन एर्रस आपके लिए मैंने लाया हैं आप अपने आपको चेक किजिए कि जो अगामी एक्जैम्स हैं उसके लिए आप कितना अंग्रेजी में तयार हैं यानि आप कितने questions कर सकते हैं तो पहली बात हो कि आपको अपने आपका टेस्ट भी ले लेना है और दूसरा जो सबसे important चीज है वो ये कि जो कुछ भी यहां पर मैं explain करूंगा तो उससे जो आपको सीखने को मिलेगा वो बहुत important होगा बहुत जादा आपके लिए जो है कि useful होने जा रहा है तो चलिए हम class को शुरू करते हैं आप देखिए आपने common areas पहला question क्या है और देखिए आप लो comment section में जा करके इसे मुझे बताईएगा कि हाँ आपने ये चीजें बिल्कुल सही किया था और वही मेरा उत्तर था वही आपका भी उत्तर था बिल्कुल आप ये 10 questions हैं और 10 में देखता हू कितना आप लोग करते हैं ठीक है पहला question है eliza is best student of her class eliza is best student of her class गलती है एक जगा सारे 10 questions में ने देखिए हां दसों में एक गलत है कही न कहीं गलती है तो eliza is best student of her class आपको कहा गलती लग रहा है आपको लग रहा है कि सब तु은 ठीकी है लेकिन नहीं दोस्ते हैं एक गलती है और वो गल्ती यह है कि यह superlative degree है और superlative degree में हमेशा याद रखे जो superlative degree होता है वो the plus superlative degree the plus superlative degree यानि जो superlative degree होगा है ना वो जो है superlative degree में आप ये मान करके चलिए कि the का परियोग होगा ही होगा यानि सही उत्तर होगा Elijah is the best student of her class the best यानि जो भी superlative, good, better, best हुआ न, good, positive, comparative, better, and the best, यानि Elijah is the best student, दूसरा है, आप देख सकते हैं, my father has done this work two days ago, my father has done this work two days ago, क्या सही हो सकता है, जिरा सोच ये, दिमाग पर थोड़ा सा बल दीजिये, कि क्या सही हो सकता है, क्या सही हो सकता है, क्या सही हो सकता है, कहा का question है, देख आप लोगों को बता रहा हूँ, अगर आपके दिमाग में नहीं आया है, क्या सही हो सकता है, तो मैं हो आपको बताने जाओ, ध्यान से सुनिएगा, अभी इसके explanation के बारे मैंने बताया, कि कभी भी, जो superlative, bigger, बीना दा के नहीं आएगा, तो ये चीज़ को generally वो दा के साथ आप आएगा, इस चीज़ को आपने सिखा, अब जो ये चीज़ देख रहे हैं, ये हमेशा याद रखे कि अगर अगो रहेगा, अगो किसी भी वाक्य में रहेगा, last night, last year, देखें यहाँ पर, last night, last week, year, इस तरह का month, year, है ना month, year, और इतना ही नहीं, yesterday, ये सब जो चीज़ हमेशा याद रखिएगा, कि ये सब चीज़ें जो होती हैं, वो past indefinite में होती हैं, ना कि present perfect में, तो ये चीज़ें किस में होंगी, past indefinite में, और लिखा हुआ किस में है, present perfect में, तो गलती हुआ ना, यानि हमने इसे कैसे पकड़ा, अगो से पकड़ा, यानि इसका सही जो answer ह होगा, वो क्या होगा, correct हम क्या इसको करेंगे, तो my father did, यहाँ पर खतम हो जाएगा, has यहाँ पर नहीं आएगा, यह जो हमने has लिखा है दिदी आएगा ना इसलिए मैंने वहां पे लिखा my father did this work two days ago past indefinite चलिए अगला हम लेते हैं sentence ये तो आपको बताना पड़ेगा ये मैं नहीं बनाने वाला हूँ ये आपको बताना पड़ेगा आप स्वोचो दिमाग पे जो डालो और माता सरस्वती से बिलकुल प्रांशना क how have you done this work I don't know how have you done this work एक गलती है दोस्त अब कहा गलती है इसको समझ लेना देखो ये जो दो तीन चीज़े मैंने बताया ना पहला दूसा को से बहुत important चीज़े है इसे एकदम दिमाग होना दम लॉक करके रख लेना ठीक है अब देखो I don't know how have you done this work गलती तो है कहा गलती है हमेशा एक बात याद रखना कि दो clause है है ना एक subordinate clause होता है principle clause होता है सभी लोग जानते देखो अगर इस तरह का चीज़ें तुम्हें मिले I don't know मुझे नहीं मालूम है और ये question word है तो जब question word से चीज़ें शुरू होती है है ना जब दो वाग के रहे और एक वाग के जो है वो question word पे रहेगा तो उसको हम assertive में बनाते हैं यानि how have you done this word का मतलब जानते हो क्या हुआ यहाँ पर ऐसे नहीं हो जाएगा यह how को how हम रहने देंगे और have को यहाँ पर लेकर के चले आएगे यानि सही इसका उतर होगा I don't know how you have done this word क्योंकि देखो मैंने क्या बोला फिर से सुनो मैं क्या बोला हूँ तीसरा question मैं उसको ध्यान से समझना जल्दवादी कुछ नहीं है मैंने कहा कि अगर question word है question word में दो sentence है एक sentence है I don't know और दूसरा sentence है how have you done this work तो यह दोनों को जो है न यह how है न यह मतलब यह दो sentence है तो यह जो question word में जो sentence है how have you done this work को तुम्हें क्या बनाना है assertive में बनाना है तो हमेशा याद रखो एक चीदम सीख लो देखो किसी चीज़ को जब तुम assertive में बनाओगे तो क्या होगा जैसे हम बोले कि is he going तुमसे कोई बोले कि इसको तुम assertive में बनाओगे तो he is going होगा पहले समझो मेरा काम क्या है मेरा काम है समझाना ही हो जाएगा, does he play कौन दोर मसर्टी में करेंगे तो he plays हो जाएगा समझ में आ रहा है अगर एही रहता कि how does अगर आता how does he play तो क्या हो जाता, how he plays हो जाता, समझ में आ रहा है यानि इसका सही जो उतर होगा, I don't know how you have have you नहीं, you के बाद है how you have how you have done this work समझ में आया, assertive में, दो तीन चीज़े मैंने तुम्हें बताया है अगला है, the government has given economic help to the poor, इसमें तुम्हें गलती पता लगाना है कि कहां पे गलत है कहां पे मैंने गलती करा है the government has given economic help to the poor इसमें गलती है, हमेशा एक बात को याद रखो, जो मैं तुम्हें बता रहा हूँ क्या है गलती, यहां पे ध्यान से समझो जो चीज़ें गलत है, वो गलत है समझ में आ रहा है आप लोगों को जो चीज़ें गलत है, वो गलत है हमें उसको सही चीज में करना है, सही सीखना है मैंने लिखा यहां पर the government has given economic help to the poor हमेशा एक बात त्याद रखो गरीब गरीब का अंग्रेजी poor होता है इसका मतलब सिर्फ गरीब हो गया ठीक है? अच्छा poor's का मतलब होता है गरीब लोग ठीक है? गरीब लोग होता है ठीक है? यह plural हो गया पूर का पूर्स यहां तक सबको आता है है ना? एक चीज और है the poor का भी मतलब वही होता है the poor का भी मतलब गरीब लोग ही होता है ठीक है ना? गरीब लोग ही होता है यानि ऐसे तुम समझो कि गरीब लोग का दो अंग्रेजी poor's और the poor लेकिन जैसे ही तो तुम the poor's लिखते हो अपने आप में ही गलत हो जाता है यह बिलकुल गलत हो जाता है समझ में रहा है? उसी तरह rich है rich मतलब अमीर और riches मतलब अमीर लोग और the rich मतलब भी अमीर लोग लेकिन the riches कहना गलत है यानि हम तुम्हें दो चीज़ सिखा रहे हैं ध्यान से समझो उसी तरह rich में है देखो यहाँ पर rich है rich है, riches है ध्यान से समझो यह अमीर और यह अमीर लोग और the rich मने भी अमीर लोग यह दोनों एक ही चीज़े है लेकिन the riches अगर हम लिखते हैं तो यह हम गलत लिखते हैं the riches नहीं होता है जैसे the poors नहीं होता है यानि यहाँ पर क्या गलती होगा the government has given economic help to poors या तो हम poors के बल लिखेंगे और या तो के बल पोर्स लिखेंगे दा को अटा देंगे और नहीं तो सिर्फ the poor लिखेंगे दो option है the poor लिख सकते हैं या सिर्फ poors लिख सकते हैं है ना यानि या तो ये वरा लिख सकते हैं और या तो ये वरा लिख सकते हैं ये वरा तो कते ही नहीं जो कि लिखा हुआ जो गलत है अब आते हैं पाचमा question पे ध्यान से देखो इसमें तुम लोग बताओ बहुत गल्ती तुम लोग करते हो बहुत गल्ती करते हो ठीक है मैं सम्झाते सम्झाते ठक जाता हूँ अपने क्लास में फिर भी लड़के गल्ती करते है मुझे बताओ क्या छुपा हुआ है हमने लिखा है we do not get economical support from you we do not get economical support from you देखता हूँ कौन बनाते हो देखता हूँ देखता हूँ देखता हूँ देखता हूँ देखो मैं मैं ही बता देता हूँ हमेसे एक बात याद रखना कभी भी ने economical support नहीं होता है economic support होता है economic support का मतलब हुआ आर्थिक support है ना economic मने आर्थिक होता है economical मतलब होता है देखो economical अगर कोई है इसका मतलब है बड़ा किफायती आदमी है किफायती उसका क्या मतलब हुआ किफायती कंजूस को कहते है एकनॉमिकल यानि तुम एकनॉमिकल कंडिशन कभी भी नहीं बोलोगे economic condition बोलोगे समझ में आया तो यहाँ पर किस में गलती है economic में यहाँ economical नहीं होगा economic support अच्छा अब हम तुम्हें बताते हैं छठा देखो छठा में क्या है पूरा कहता है he told me he told me that alia can speak English हमेशा एक बात याद रखो अगर reporting verb यह जो है ना यह past में है तो यह भी पूरा जो दूसरा sentence भी past में होगा एकदम दिमाग में रखना मैं पहले ही तुम लोगों को बता दिया है न थुआ सा time लेना चाही था मुझे मतलब यह करने के लिए देखने के लिए कि तुम लोग कितना दिमाग लड़ाते हैं लेकि चलो कोई बात नहीं भाई है ना तो he told me that Elia can speak English मैंने तुम एक rule के आमें बता रहा हूँ हमेशा याद रहा है लड़के बहुत गलतिया करते हैं ठीक है और यह सब competitive exams में इसी तरह के questions होते हैं इसी को थोड़ा सा अलग धन से वो लोग पूछ देते हैं लड़कों को शमाही में आता नहीं है क्योंकि यह सब चीज़ें बेसिक चीज़ें उन्हें पता ही नहीं होता है he told me यह past में है तो यह वाला भी past में होगा यह can past में तो नहीं है न यहाँ पर आपको समझ में आया यहाँ पर कैन की जगा क्या होना था कुड होना था कैन की जगा क्या होना था दोस्तों कुड होना था समझ में आया अब एक चीज़ यहाँ पर सात्वा नम्मर क्वेस्टन पर आओ यह मैं नहीं बताने वाला A, 9, 10, time up, सुनो यहाँ पर, there is no time to lost का मतलब क्या हुआ, देखो यह passive voice में है, यह गरत लिखा हुआ है, there is no time to be lost होगा, यहाँ पर B छुटा हुआ है, यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर B हो जाएगा, यानि there is no time to be lost, ठीक है, there is no time to be lost, है न, या, अगर हम इसका दो तरीके से हम कर सकते हैं, को जरूरी नहीं है, कि to be lost ही होगा, यह तो lost है यहाँ पर, इसलिए मैंने B को लगाया है, हम ऐसे भी लिख सकते थे, there is no time to lose भी हो सकता था, वो active है, और यह to be lost, passive है, I am confident to doing this work, यह doing है, I am confident to doing this work, हमेशा याद रखना, confident के बाद off आता है, और off के बाद जो है ना, चोथा form आता है, यानि confident है, तो off आएगा, और off के बाद के बाद के आएगा, चोथा form आएगा, यानि चोथा form तो है, सब कुछ ठीक है, लेकिन यहाँ पर two नहों करके क्या होना है, यहाँ पर two नहों करके off होना है, यानि I am confident of doing this work, चलो अब नौमा में आते हैं, कुछ He is still in fix, देखो इसमें क्या है, इसमें article का error है, देखो in a fix, in a fix, in a fix का मतला होता है उधेड़ बून में, तो A यहाँ पर article अपने आप से लग कर क्या आता है, तो मैंने क्या किया है, यह नहीं लगाया है, यानि in a fix होना चाहिए था, तो he is still in a fix, यह यहाँ पर यह error है, omission है है ना, समझना रहा है, अगला है दसमा, अब हमने लिखा है कि we have got two information about this, we have got two information about this, यह तो बहुत common है, तुमनों को मालूम भी होगा मेरे ख्याल से है, देखो मेरे जो वीडियोस मैंने डाले हैं, बहुत सारे वीडियोस मैंने डाले हो हैं, grammar वगर पर जाकर कर कि तुमनों करते हो ना, तो मतलब ब्यूस बढ़ते हैं, लोगों तक पहुचते हैं, तो हम लोगों को भी ना, बड़ा अच्छा लगता है, हम लोगों को भी लगता है ना, कि चलो यार, कुछ काम किया, तो मतलब वो दिखता है, है ना, तो थोड़ा सा हम लोग भी आप लोगों के लि we have got two informations हमेशा याद रखना कि जो information word है इसका plural नहीं होता है यानि ये informations गलत है तो क्या होगा we have got two information नहीं we have got two information भी नहीं होगा तो क्या होगा we have got two pieces of information we have got two pieces of information हमेशा याद रखना we have got two pieces देखो information अगर दो हो ठीक है न तो two pieces of information लिखो है ना हमेशा याद रखना कि information में एस नहीं लगता है ठीक है तो अगर एक है तो we have got an information लेकिन जब two information है तो we have got two pieces of information यानि जो लगना था वो piece में ही यह plural हो गया यह अलग से हम लोग लाता है यह plural noun हो गया है ना इसमें कुछ नहीं इसमें कोई मानने यह बिल्कुल untouched रहेगा two है तो two pieces of information समझने आया तो दोस्तों अगर आप लोगों को अच्छा लगा होगा तो बिल्कुल आप लो like किजिएगा और please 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 share करना मन भी लेगा तो आज बर इतना ही thank you